नमस्कार आज हम जानेंगे इजो में मल्टिपल बिजनेस को कैसे चलाते हैं आजकल हर बिजनेस परसन के पास मल्टिपल बिजनेसेस है और उनका बिलिंग और ट्रैकिंग अलग-अलग होना इंपोर्डन्ट है आपके पास GST या Non-GST कोई भी बिजनेस हो आपका बिलिंग इजो में हो सकता है मानके चलते हैं कि आपके पास दो अलग-अलग बिजनेस है एक GST रेजिस्टर बिजनेस है और एक Non-GST बिजनेस है आप दोनों को भी आसान इसे इजो में चला सकते हैं तो चलिए जानते हैं कैसे हम लोग इसे करना है मेनू में जाके Change Company पे क्लिक करें आपकी जो Already Companies है वो यहाँ पे दिख जाएगी आप Add Company पे क्लिक करें मैं भारत स्टोर करके एक नया बिजनिस आड़ कर रहा हूँ यह जो है बिजनिस आड़ हो गया है मैं एक बार फिर से Change Company पे जाऊँगा और देखिए Second Number का जो स्टोर है मुझे दिख रहा है भारत स्टोर मैं जैसे इस पे क्लिक करूँगा और Submit करूँगा मैं भारत स्टोर, यह जो मेरा दुसरा बिजनिस है उसमें आ गया हो आप यहाँ पे आपकी Party अलग से मैनेच कर सकते है आपकी Inventory अलग से मैनेच कर सकते है और आपकी Billing भी अलग से मैनेच कर सकते है मुझे आशा है कि आपको ये फीचर बहुत ही अच्छा लगा होगा इजो इजो के साथ आप बिजनिस पर मजबुत पकड़ बना सकते हैं और बिजनिस को ग्रो कर सकते हैं ऐसे ही इंटरस्टिंग बिजनिस ट्रिप्स एंड टिप्स के लिए इजो के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें आपको ये फीचर कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताए और ये वीडियो अपने बिजनिस दुस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो अपने बिजनिस को भी ग्रो कर सके तरक्याप के साथ जैहिन जैवारत